हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, प्रेस करें बेल आइकन ताकि हर खबर सबसे पहले पहुँचे आपके पास है दस ग्राम सोनी की कीमत सोने ने बीते साल दिया है मोटा रिटर्ण इस बार भी बाउंस बैक की है उमीद घरेलू बाजार में मांग घटने और ब्याज दरों पर अमेरिकी फेडरल रिजर्व से मिले जुले संकेतों के चलते सोने की कीमत फिलहाल दो महिने के निचले इस्तर पर है हालना कि यह गिरावट लंबे समय तक रहने की उमीद नहीं है सोने की कीमत गिरने में अमतरास्टी और घरेलू दोनों कारण जिम्यवार है मीडिया में जो रिपोर्ट लगातार आ रही है उसके अनुसार आम तोर पर जुलाई में सर्राफा बाजार में सुस्ती होती है क्योंकि इस महिने भारत में शादी बया का सीजन या कोई बड़ा तयोहार नहीं होता सर्राफा कारोबारी अभी सोने पर डिसकाउंट दे रहा है दुनिया भर में कोरोना के डेल्टा प्लस वैरियंट को लेकर डर का बड़ा महौल बन रहा है भारत समेत दुनिया के कई देशों में तीसरी लहर इस वैरियेंट के रूप में आने की आसंकार जताई जा रही है अगर आने वाले दिनों में डेल्टा प्लस के मामले तेजी से बढ़े तो बाजार में बड़ी गिरावट आ सकती है दुनिया भर के शेयर बाजार प्रभावित होंगे लेकिन डेल्टा प्लस के खौफ से उपर चड़ेगी सोने की कीमत इस समन्द में पूछे जाने पर जीम रोड दर्भंगा में अवस्थित डगरू सेट ज्वेलर्स के प्रोप्राइटर संतोस लाठ ने बताया कि दो महिने के निचले इस्तर पर पहुँच गई है सोने की कीमत घरिलू बाजार में 47,000 से भी कम प्रती 10 ग्राम है अभी सोने की कीमत लेकिन दीवाली और धंते रस तक 52,000 रुपे प्रती 10 ग्राम हो सकती है सोने की कीमत निवेश करने का इसे बहतरीन मुका बताया संतोस लाठ ने उन्होंने कहा कि सोने ने पिछले साल भी मोटा रिटरंड दिया है सोने की वापसी के उमीद है रिकार्ड हाई से 9000 सस्ता है अभी सोना मतलब आगे आपका सोना सोना होने वाला है देखे जब भी विस्व में किसी तरह का महामारी का संकति या युद्ध के बादल मन राते हैं तो हमेशा देखा गया है कि सोने के दाम उपर की तरह भागते हैं तो जिस्टर से इस बार बार कहा जा रहा है कि लग वरोना की तीसरी लहर डेल्टा प्लस वेरियंट के रूप में आएगी तो मुझे लगता है कि निश्चित रूप से सोने के भाव काफी उच्छे जा सकते हैं और यह एक सही वक्त तो साबित हो सकता है सोने में निवेस करने के लिए एक सुरक्षित निवेस के लिए आज 46-800 रुपे पर्टी 10 ग्राम का जेवर का रेट है और आगे उमीद कर रहे हैं कि यह रेट डिवाली धनके रस तक हो सकता है सावन हजार ते पनाजार भी देखें मेरे हिसाब से यही सही वक्त है कि इसी सावन लोग खरीदारी कर ले आगे आने वाले लगन की भी कर ले तो साइड उनको सही कलेक्शन और सही रेट मिल पाएगा उच्टम स्टर अंठावन था तो लगवग यह बारह हजार पे मीचे आया है